नमस्कार, आप देख रहे हैं the fact India और मैं हूं आपके साथ राहुल। राजस्थान में जब से भारतीय जनता पार्टी लोकसभा चुनाव में हारी है, तब से भजनलाल शर्मा की कुर्सी पर तलवार लटकती हुई नजर आ रही है। भजनलाल शर्मा डैमेज कंट्रोल करने के लिए लगातार कई सारी समीक्षा बैठकें भी कर चुके हैं। साथ ही राजधानी दिल्ली तक भाजपा आलाकमान से भी मुलाकात कर चुके हैं, लेकिन फिर भी अभी तक मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा की कुर्सी पर खतरा मंडरा सकता है, क्योंकि जहां वसुंधरा राजे की कुर्सी जब से राजस्थान के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा को दे दी है, तब से ही भारतीय जनता पार्टी के राजस्थान में उल्टी गिनती चालू हो गई है। यहां तक कि राजस्थान के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा को पर्ची वाला मुख्यमंत्री तक कहा जा रहा है और विपक्ष भी यह चाहता है कि राजस्थान की कमान फिर से वसुंधरा राजे को संभाले, क्योंकि लगातार जिस तरह से राजस्थान में जो वाक्य इन साल 6 महीनों में हुए हैं, उनको लेकर लगातार राजस्थान में भाजपा कहीं ना कहीं मुश्किलों में होती हुई नजर आ रही है। अब ऐसा ही कुछ मामला राजस्थान के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा के गृह जिले भरतपुर से भी आया है। क्या कुछ पूरा वो मामला है और हम ऐसा क्यों कह रहे हैं, आइए हम इस रिपोर्ट में जानेंगे। देखिए खास रिपोर्ट। अब आपको हम ये बताते हैं कि हम ऐसा क्यों कह रहे हैं, क्योंकि राजस्थान के सीएम भजनलाल अपने गृह जिले तक को संभाल नहीं पा रहे हैं, क्योंकि जहां राम मंदिर के नाम पर वोट जोड़ने वाले, राम मंदिर के भक्त कहे जाने वाली भारतीय जनता पार्टी राजस्थान में एक ऐसे मुख्यमंत्री को चुन बैठी है जो ना तो लोकसभा चुनाव में गृह जिले को बचा पाए, ना ही अब वहां के मंदिरों को बचा पा रहे हैं। माथे पर तिलक लगाने वाले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, सीएम भजनलाल राजस्थान में मंदिरों तक को नहीं बचा पा रहे हैं, उल्टा राजस्थान में तुड़वाने का काम वो करते हुए नजर आ रहे हैं। जी हां, हम बात कर रहे हैं राजस्थान के भरतपुर की, जहां 25 जून को उस वक्त बवाल हो गया जब एक मंदिर की दीवार पर बुलडोजर से उसकी दीवार तोड़े जाने लगी। उस दीवार को तोड़ने पर जमकर राजस्थान के भरतपुर में बवाल हुआ, विरोध किया गया और देर रात एक भारी भीड़ भरतपुर की सड़कों पर जा उतरी। जमकर प्रदर्शन और नारेबाजी करते हुए भरतपुर की जनता ने टायर तक जलाए और प्रशासन की इस कार्रवाई का जमकर विरोध प्रदर्शन किया। साथ ही एसडीएम सहित कई आला अधिकारियों से भी उन्होंने बात की। एसडीएम से बातचीत में लोगों ने कहा कि कुम्हेर गेट क्षेत्र में स्थित बाबा जुहार वीर मंदिर करीबन 450 साल पुराना है। यहाँ सड़क ऊंची होने के कारण यह मंदिर नीचे पड़ गया था। इस मंदिर को ऊपर करवाने के लिए लोगों ने चंदा इकट्ठा कर निर्माण करवाया जा रहा था, लेकिन प्रशासन के द्वारा बिना किसी सूचना से पहले ही मंदिर से दीवार को अवैध बताते हुए जेसीबी से तोड़वा दिया। इस मंदिर के प्रति सभी धर्म और जाति के लोगों की आस्था जुड़ी हुई है। प्रशासन को आसपास के लोगों से पहले बातचीत करनी चाहिए थी, लेकिन उससे पहले ही इस दीवार को अवैध बताते हुए तोड़वा दिया गया है।
लोगों की बात सुनने के बाद एसडीएम रवि गोयल ने यह कहा कि मंदिर के प्रति आस्था ना होकर मंदिर की दीवार तोड़ने की बात रवि गोयल ने की। इसके बाद भरतपुर प्रशासन ने मंदिर की दीवार को अवैध बताते हुए ढहा दिया। अब भरतपुर की जनता की मांग है कि जिस तरह से इस दीवार को हटाया है उसी तरह से इस दीवार का निर्माण भी किया जाए। हालांकि प्रशासन द्वारा कहा गया है कि जो दीवार टूट गई है अब उसके आगे उस दीवार को तोड़ा नहीं जाएगा। अब इस पूरे मामले को लेकर राजस्थान में सियासत भी होने लगी है, जहां नेता प्रतिपक्ष टीकाराम जूली ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर ट्वीट करते हुए लिखा कि भरतपुर शहर में एक प्राचीन जोहर पीर बाबा का मंदिर है। मंदिर की पुरानी बिल्डिंग को हटाकर नए बिल्डिंग का निर्माण कार्य काफी लंबे समय से किया जा रहा था, लेकिन नगर निगम प्रशासन ने मंदिर के निर्माण कार्य को ध्वस्त कर दिया। बड़ा सवाल, मंदिर और गाय पर राजनीति करने वाली भाजपा सरकार ने खुद मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा के गृह शहर में मंदिर की बिल्डिंग को तोड़वाकर सैकड़ों लोगों की आस्था पर भाजपा ने प्रहार किया है। मैं प्रदेश के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा जी से इस मामले में तुरंत संज्ञान लेने की अपील करता हूं। वहीं अब इस पूरे मामले को लेकर सियासत तो जोरों पर है, लेकिन अब ये तक कहा जा रहा है कि जो आदमी अपने गृह जिले को नहीं बचा सकता और मंदिरों तक को नहीं बचा सकता, वह अब राजस्थान को क्या बचा पाएंगे। बड़ा सवाल लगातार राजस्थान के सियासी गलियारों से लेकर सियासी चर्चाओं का विषय बना हुआ है। अब आपकी क्या राय है इस पूरी खबर को लेकर, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर साझा करें। Bureau report, the fact India.
ताज़ा खबरों के लिए विजिट करें the fact India की वेबसाइट और डाउनलोड करें the fact India app.